नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar Incredible IAS Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में से एक वीडियो है। इस वीडियो का मैंने नाम दिया हूं बिहार एग्जाम फाइल। इसका पहला वीडियो आ चुका है, अगर अभी तक नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां आप जाके देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के सीरीज में हम बिहार में हुए सारे एग्जाम में उन सारे क्वेश्चन को रखने की कोशिश करते हैं जहां से आयोग बार-बार क्वेश्चन को रिपीट करने की कोशिश करता है और करता भी है। और ये अलग बात है कि आप जो है उसी क्वेश्चन में बार-बार फंस जाते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब जो है एकदम इस तरीके से इस बार हम लोग यानी हम और आप दोनों मिलके इस तरीके से इसके तैयारी में पूरे तरीके से ताकत, एनर्जी और जान डाल दे देंगे कि 66 का प्रीलिम्स किसी भी हालात में आपका रुकना ना पाए, क्योंकि मेंस लिखना है तो प्रीलिम्स को क्लियर करना ही पड़ेगा। इसके साथ साथ में दोस्तों, अगर आप किसी संस्था से जुड़ना चाहते हैं तो आपके पास में बेस्ट और बेटर ऑप्शन है sure success civil services classes, जहां पे डेली ग्रुप डिस्कशन होता है, डेली क्लासेस होती है, पर डे टेस्ट होता है, वीकली टेस्ट होता है और सबसे बड़ी बात, सबसे कम फीस में बीपीएससी के बदलते पैटर्न के अनुसार से ही हम लोग तैयारी करवाते हैं। दोस्तों, इस वक्त जो है प्रीलिम्स की दो दो बैच चल रही है, एक मॉर्निंग और एक इवनिंग। मॉर्निंग वाला कंप्लीट हो चुका है, इवनिंग वाला कंप्लीट होने के कगार पे है। एक बैच और स्टार्ट हम लोग कर रहे हैं और उसकी टाइमिंग जो होगी आफ्टरनून होगी। इसके साथ साथ में कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो कहते हैं सुजीत सर इतना फी हम नहीं दे पाते, तो उनके लिए जो है एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग जो है रिवीजन क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, जिसको क्रैश कोर्स भी कहा जाता है। टोटल के टोटल 10 से 15 दिन के क्लास होंगे। इस 15 दिन के क्लास में पूरे तरीके से, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, Bihar Special हो, करंट हो, उन सारे को एक तरीके से खंगाल लेंगे, जहां पे आपके सामने सारे के सारे अपने फील्ड के एक्सपर्ट टीचर होंगे। तो दोस्तों, आपके पास में एक बेस्ट और बेटर ऑप्शन है कि आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और इसमें लिमिटेड सिर्फ 50 स्टूडेंट ही हैं, उससे ज़्यादा का एडमिशन है और सिर्फ एक ही बैच होगा, दूसरा बैच भी मैं स्टार्ट करने वाला नहीं हूं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो nine zero one five one four eight seven seven six इस नंबर पे व्हाट्सअप कर दीजिए। ध्यान रखिए, व्हाट्सअप करके आप अपना नाम, एड्रेस और ये जरूर बताने की कोशिश कीजिएगा कि आप कौन से कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, फाउंडेशन बैच में, प्रीलिम्स बैच में या फिर रिवीजन बैच में, जिसको क्रैश कोर्स भी कहा जाता है। आप जिसमें लेना चाहते हैं जरूर मुझे nine zero 15148776 पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और एक बात और बता दूं कि फाउंडेशन का नेक्स्ट बैच जो है छठ से शुरू होने वाला है, यानी कि 23 नवंबर सोमवार से शुरू होने वाला है। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिए भी रजिस्ट्रेशन जल्दी करवा लें, क्योंकि लिमिटेड सीट है, इसमें भी ओनली 50 स्टूडेंट ही होंगे। और सबसे बड़ी बात, एक सिक्सटी फिफ्थ का महासंग्राम टेस्ट सीरीज हो रहा है, अगर वहां ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी इसी नंबर पर आप व्हाट्सअप करके कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन को शुरू करते हैं। हम लोग 50 क्वेश्चन तक देख लिए थे, इक्यावन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा आप आसानी से बता सकते हैं कि इक्यावन का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 40 सदस्य जो है बिहार से लोकसभा के लिए चुने जाते हैं। चलिए बावनवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बावनवा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, बिहार का अद्वितीय त्योहार क्या है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा option number D, Chhath Puja को कहा जाता है अद्वितीय त्योहार। तिरपन नंबर क्वेश्चन, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? ये मैंने कई बार आपको बताया हूं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कुमार गुप्त प्रथम। ध्यान रखिएगा, कुमार गुप्त भी रहेगा तो काम चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौवनवा नंबर क्वेश्चन, पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? चौवनवा में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? इसका सही आंसर होगा गोविंद सिंह। इनकी कौन सी शताब्दी मनाई जा रही है, जरा कमेंट करके मुझे बताइएगा, आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। पचपन नंबर, 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, मुझे आंसर चाहिए। तो पचपन का सही आंसर जो होगा वो होगा option number A, Chittaranjan Das. चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। छप्पन नंबर क्वेश्चन क्या है, इसको देखते हैं। छप्पन नंबर क्वेश्चन का था, जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो छप्पन का सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं। एकदम ध्यान, ये जो सीरीज चल रही है ना, इसमें समझने की कुछ भी नहीं है, क्योंकि हद तक चीज तो मैंने समझा ही दिया हूं, और जो लगेगा नहीं समझाएगा मैं बता दूंगा। आप इसको अंदर तक ले जाइए, क्योंकि ये कमाल करने वाला है। 27 दिसंबर की 12 बजे के बाद पक्का कमाल करेगा, बस इसको अंदर तक ले जाइए। बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? कई बार यह क्वेश्चन पूछा भी गया है। संतावन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सीमेंट कारखाना के लिए डालमिया नगर। अंठावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शहर बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? बिहार के सबसे पूर्वी भाग, अगर इस तरीके से कहे बिहार, तो ये वाले भाग में स्थित है। अब थोड़ा जरा ऑप्शन देखिए और मुझे बताइए। अंठावन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कटिहार होगा।
भागलपुर भी उधर है, पटना तो खैर होगा ही नहीं, पूर्णिया भी उधर है, लेकिन कटिहार सबसे पूर्वी क्षेत्र है। है हो गया ना क्लियर? चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। अंठावन हो गया, उनसठ नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, इसको देखते हैं। निम्नलिखित झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? तो उनसठ का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कांवड़ झील जो है वो कहां स्थित है? बिहार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय के मापदंड के अनुसार बिहार का कौन सा जिला सबसे गरीब है? अब इसका सही आंसर आप बताइए मुझे। साठ का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शिवहर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इकसठ नंबर क्वेश्चन, इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? जीविका बिहार सरकार की एक पहल है, इसका संबंध है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। रोजगार का भी है, वित्तीय का भी है, वित्तीय समावेशन का भी है, गरीबी का भी है, सार्वजनिक वितरण का भी है, तो इसका उपयुक्त में से सभी नहीं या एक से अधिक होगा। नेक्स्ट आते हैं बासठ नंबर क्वेश्चन में। बासठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? बिहार में एसप्यूर परियोजना का संबंध है। तो बासठ का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नगर निगम वित्त से एसपूर का जो है परियोजना का संबंध है। तिरसठ नंबर, बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई है, कितनी लंबाई है बिहार के राष्ट्रीय राजमार्गों की? तो तिरसठ का सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सैंतालीस सौ सात, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, बिहार राज्य में प्रति व्यक्ति ऊर्जा उपभोग है कितना है बिहार में? तो चौसठ का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। पैंसठ नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों के नेता कौन था? तो पैंसठ का सही आंसर होगा option number B, Babu Kunwar Singh. Next है छियासठ नंबर, 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो छियासठ का सही आंसर होगा option number C, Swami Sahajanand Saraswati को जो है 1936 के लखनऊ अधिवेशन में किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष के रूप में चुना गया था, ध्यान रखिएगा। सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? किसने यूरोपीय नील बगान के मालिकों के द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राजकुमार शुक्ल ने। ध्यान रखिएगा, राजकुमार शुक्ल ने।
चलिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन ही बचे हुए थे? तो अड़सठ का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जयप्रकाश नारायण। दोस्तों एक बात यहां पे क्लियर कर दूं और आपके दिमाग के अंदर से जो करप्टेड डाटा बैठा हुआ है या करप्टेड थिंकिंग जिसको कह सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा जा रहा है, इसीलिए तो जान के दिया हूं, इसीलिए मैं चाहता तो यहां से कट कर देता, लेकिन इसलिए दिया कि देख लीजिए कि ये कौन से क्वेश्चन है जहां से बार बार आयोग क्वेश्चन उठा रहा है। और अच्छी बात है ना कि रिपीट हो रहा है आपके दिमाग में कि अगर जब एग्जामिनेशन हॉल में आप जाइए और ये क्वेश्चन आए तो किसी का गलत हो या सही हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका सही होगा बस। इसलिए ध्यान ये मत सोचिएगा बार बार एक ही क्वेश्चन, कभी नहीं। कौन सा क्वेश्चन आपके आंखों के सामने आ जाए और अगर उसको आपने नजरअंदाज कर दिया या फिर आपने वहां गलत करके आ गए तो आंसू आपके आंखों से आपकी भी औकात नहीं है और रोक के दिखा सकते हैं। चलिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है? उनहत्तर नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बिहार के किस वकील ने असहयोग आंदोलन के समय अपनी लाभप्रद वकालत को छोड़ दी? तो उनहत्तर का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राजेंद्र प्रसाद ने छोड़ दी वकालत को। नेक्स्ट आते हैं सत्तर नंबर क्वेश्चन। सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है इसको समझते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार राज्य जनसंख्या के अनुसार देश का कौन से स्थान पर विराजमान है? तो इसका सही आंसर होगा तृतीय। तो पहला और दूसरा कौन सा है ये आप मुझे कमेंट में जरा बताइए। तो चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? उदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न में से किस राज्य में अवस्थित था? तो इसका सही आंसर होगा बिहार। ये उदंतपुरी वही है जिसको आप अगर बिहार से हैं या बिहार के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है तो उदंतपुरी ये बिहार शरीफ का ही नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बहत्तर नंबर, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो बहत्तर का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बख्तियार खिलजी। ये वही बख्तियार खिलजी है जो नालंदा को जलाकर राख कर दिया था, जो महीनों दिन तक नालंदा जलता रहा था, इतनी किताब थी, महीनों दिन तक जलते रह गई। चलिए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन में आते हैं। कर्नाट वंश के संस्थापक कौन था? आइए इसको समझते हैं। कर्नाट वंश के संस्थापक, तो तिहत्तर का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नान्य देव जो थे वो कर्नाट वंश के संस्थापक, ये मैंने बताया भी हूं, नान्य देव कर्नाट वंश के संस्थापक थे। नेक्स्ट है नालंदा बिहार का विध्वंस किया था, तो फिर से वही सेम टू सेम क्वेश्चन, चौहत्तर का एग्जैक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number A, Bakhtiyar Khilji, जो अभी जस्ट मैंने बताया था। चलिए नेक्स्ट आते हैं पचहत्तर नंबर क्वेश्चन पे आते हैं।
कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? तो 75 का सही आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हरि सिंह। ध्यान रखिएगा, हरि सिंह जो थे वो कर्नाट वंश के अंतिम संस्थापक थे। छिहत्तर राजनीतिक रत्नाकर का लेखक है, तो छिहत्तर का सही आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चंद्रेश्वर। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चंद्रेश्वर। क्लियर है ना? चलिए 77 नंबर क्वेश्चन को आके चलिए देखते हैं। 77 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित नहर प्रणालियों में किससे बिहार का क्षेत्र में सिंचाई होती है? तो 77 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, त्रिवेणी नहर से ही। ध्यान रखिएगा, त्रिवेणी नहर से ही बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है, याद रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित भू आकृतियों में से किसके द्वारा बिहार राज्य का उत्तर पश्चिमी भाग जो है घिरा हुआ है? तो 78 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सोमेश्वर पहाड़ी श्रेणी से ही बिहार राज्य के उत्तर और पश्चिम। अब देखिए उत्तर पश्चिम कैसे होगा, इसको थोड़ा सा समझिए। ये हुआ उत्तर और अब पश्चिम कर रहा, तो ये क्या पश्चिम है, तो ये वाला क्षेत्र जो है इसकी बात कर रहा, उत्तर पश्चिम क्षेत्र जो है वो किससे, सोमेश्वर पहाड़ी से घिरा हुआ है। चलिए उनासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित जिलों में 2001 और 11 के दौरान वहां सर्वाधिक जनसंख्या की वृद्धि हुई। तो उनासी का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मधेपुरा। उनासी का ऑप्शन नंबर सी मधेपुरा। 80 नंबर क्वेश्चन, बिहार में निम्नलिखित में से कौन रेशम वस्त्र उत्पादन केंद्र है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा 80 का ऑप्शन नंबर सी भागलपुर। ये तो रेशम से ही भागलपुर चले जाइएगा, ये भागलपुर वही है जहां अंग की राजधानी चंपा थी सोलह महाजनपद में, तो ध्यान रखिएगा यही भागलपुर है रेशम। इक्यासी, निम्नलिखित स्थानों में भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड कहां स्थित है? ये जो स्थित है वो डी मोकामा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। बेरासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में कौन छपरा एवं गोपालगंज को जोड़ता है? तो बेरासी का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक संख्या पचासी। चलिए आते हैं तिरासी नंबर क्वेश्चन पे। तिरासी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। बिहार में के निम्नलिखित जिलों में कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा साझा, ध्यान रखिएगा नहीं करता, जब भी नहीं रहे, आप एग्जामिनेशन हॉल में हैं, जितनी भी बातें मैं बोलता हूं अभी भी कहता हूं, और 27 दिसंबर को लास्ट रिकॉर्डिंग करूंगा उस समय भी यही बात करूंगा।
कि जो बातें मैं बोलता हूं, कोई भी बातें जो है थ्योरेटिकल बात नहीं बोलता हूं, क्योंकि मैंने जिंदगी बीपीएससी का जिया है और दिल से जिया है। बीपीएससी से लेके यूपीएससी और यूपीपीसीएस, ये तीन की जिंदगी मैंने दिल से जिया है, आत्मा से जिया है। इसलिए मुझे पता है वो कौन सी कड़ी है जहां से आपका बाहर निकलने का पूरे तरीके से मामला बन जाएगा। और वो कड़ी में एक कड़ी यही है कि नहीं, नहीं रहता, पढ़ तो लेते हैं लेकिन अंडरलाइन नहीं करता, और दूसरी बार जब क्वेश्चन पढ़ते हैं तो नहीं को नजरअंदाज कर दिया जाता है। इसमें सिर्फ एक गलत है, बाकी सब सही है। अब नहीं है तो अंडरलाइन आप कर दीजिए, जितनी कहता हूं उतनी कीजिए, आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। तिरासी का सही आंसर होगा डी, जो कि पूर्णिया से नहीं है, मधुबनी है, किशनगंज है, सीतामढ़ी है, लेकिन पूर्णिया किसी भी हालत में नहीं है, तो एक से अधिक है, तो ऑप्शन नंबर ई है ना। कितना इजी क्वेश्चन है, देखिए 2018 में तिरसठवीं में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए अब आते हैं चौरासी चौरासी नंबर क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के बिहार राज्य के मौजूद एकमात्र यूनेस्को विश्व धरोहर का स्थल है? अभी जस्ट ही मैंने बताया हूं आपको, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक, यानी कि महाबोधि बिहार को भी और नालंदा बौद्ध मठ, ये दोनों को जो है यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल कर लिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ई होगा क्योंकि एक से अधिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पचासी, Barh super thermal power station यानी कि बीएसटीपीएस किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार। बाढ़ पटना से करीब करीब साठ पैंसठ किलोमीटर। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छियासी नंबर, बिहार प्रोविजनली किसान सभा का गठन कब हुआ था? तो छियासी का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी उन्नीस सौ उनतीस। अब बताइए, इतनी क्वेश्चन पूछ रहा हूं आपसे और दिल पे हाथ रख के बताइए, क्या कहीं डाटा का क्वेश्चन मिला आपको? और जो मिला एक दो आध मिला, तो इससे क्या फर्क पड़ता है? इसलिए डाटा रटने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट डाटा है वो आपके दिमाग में हिस्ट्री का बैठा हुआ है। चाहे वो पलासी का युद्ध हो, चाहे वो बक्सर का युद्ध हो, चाहे बंगाल विभाजन हो, चाहे वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो, चाहे वो सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, चाहे वो असहयोग आंदोलन हो, चाहे भारत छोड़ो आंदोलन हो, सबके सब डेट के साथ में सब कुछ कंप्लीटली याद है। और ये हिस्ट्री वाले स्टूडेंट को नहीं, बल्कि हिस्ट्री जो ऑप्शनल नहीं लिया उन सारे को याद है। यही चीज पूछता है आयु, इससे ज्यादा डेट याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर डेट वाला आ भी गया तो एक दो क्वेश्चन को गलत होने दो, ऐसे भी डेढ़ सौ क्वेश्चन में तो सिर्फ हंड्रेड लाना है, लड़कियों को नाइंटी लाना है, फिर किस बात का गम है, सोचो। इसलिए वहां टाइम मत वेस्ट करो जहां से रिजल्ट रुकने की संभावना हो।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सतासी का एग्जैक्ट और क्वेश्चन पर देख लेते हैं, किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग राज्य बना? तो सतासी का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत सरकार अधिनियम 1935, है ना क्लियर। चलिए आते हैं अठासी नंबर क्वेश्चन, किस राज्य, किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के लिए 50% आरक्षण को वैध किया है? बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, केवल तीन, केवल एक दो और तीन, केवल एक दो दो तीन चार, एक दो तीन चार। इसका सही आंसर जो होगा अठासी का ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार, यानी कि बिहार भी, उत्तराखंड भी, मध्य प्रदेश भी और हिमाचल प्रदेश ने महिलाओं के लिए पंचायती राज संस्थाओं में 50% का आरक्षण जो है वो वैध कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नवासी नंबर क्वेश्चन क्या है, इसको समझते हैं। भारत में किस राज्य की वर्तमान मूल्यों पर नवीनतम प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है, यानी कि न्यूनतम है? तो नवासी का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार। कहने की कोई जरूरत नहीं है, यह आप भी समझ सकते हैं। चलिए नब्बे नंबर क्वेश्चन की ओर हम लोग अब आ चुके हैं। बिहार में नवीनतम वार्षिक प्रति व्यक्ति बिजली का उपभोग है। एक डाटा पूछे थे तो डाटा को छोड़ दीजिए, यहां पे एग्जैक्ट आंसर आपको बताते हैं, तो न्यूनतम है, सबसे कम है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन को और हम लोग चलते हैं। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, बिहार में प्रति एक लाख जनसंख्या पर सड़क की लंबाई है। तो इक्यानवे का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम से द्वितीय, न्यूनतम से द्वितीय। चलिए बिरानवे नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांश तक पाई जाती है? तो बिरानवे का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, नवीन जलोढ़ मिट्टी जो है आपका मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिले में। अब थोड़ा सा रुक के ना मैप देख लीजिए। क्या मैप में आपको पता है कि मुजफ्फरपुर उत्तर में है, दक्षिण में है, पूरब में है, पश्चिम में है, या दरभंगा या चंपारण? थोड़ा सा देखिए, हल्का सा कोशिश कीजिए। चलिए तिरानवे नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला है। तो तिरानवे का एग्जैक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number D, Purnia. Purnia में सर्वाधिक जो है जूट उत्पादक जिला माना जाता है। नेक्स्ट जो है चौरानवे नंबर, त्रिवेणी नहर किस नदी पर निर्मित है? तो चौरानवे का एग्जैक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गंडक। नेक्स्ट है पंचानवे। पंचानवे में क्या है?
जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी को मोक्ष स्थान कहां स्थित है? तो पंचानवे का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पावापुरी। इनकी मृत्यु जो हुई थी वो पावापुरी में हुई थी। अब थोड़ा सा कमेंट करके मुझे ये सब बता दीजिए इनका जन्म कहां हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 96, कैमूर पठार किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका एग्जैक्ट आंसर जो होगा 96 का वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चूना पत्थर के लिए कैमूर पठार जो है प्रसिद्ध है। अब थोड़ा मुझे यह बता दीजिए बिहार में कैमूर का पठार कहां है, कौन से जिले में है, जरा कमेंट करके मुझे समझाइए। तो संतानवे नंबर क्वेश्चन, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया जिसका नाम था, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हुंकार। स्वामी सहजानंद जो एक पत्रिका निकाले थे उनका नाम था हुंकार। चलिए अंठानवे नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पटना में, ध्यान रखिएगा, पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की? तो अंठानवे का एग्जैक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, आइए अंठानवे का एग्जैक्ट आंसर जो होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुशीलन समिति की स्थापना सचिंद्रनाथ सान्याल। ध्यान रखिएगा सान्याल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, निन्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? 1922-23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया था? तो उन्नीस निन्यानवे का एग्जैक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी स्वामी सहजानंद सरस्वती भी थे, कृष्ण सिंह भी थे, इसलिए इसका एग्जैक्ट आंसर होगा इनमें, इनमें से अधिक। नेक्स्ट आते हैं 100 नंबर। 1934 में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर बी जयप्रकाश नारायण। 1934 में जो बनी हुई थी सोशलिस्ट पार्टी उसके क्या थे, सचिव थे। तो दोस्तों आज के सेशन को यही रखते हैं। ये बिहार एग्जाम फाइल जो है इसके अंदर करीब करीब चार सौ साढ़े चार सौ क्वेश्चन है और वही क्वेश्चन है जो क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, उसकी पूरी सीरीज आपके सामने लाने की कोशिश करता हूं, लेकिन आपके बिना ये संभव बिल्कुल भी नहीं है जब तक आप इसको मानिएगा नहीं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर कहा जाए, अगर आपको सिलेक्शन लेना है, कम पढ़ के ज्यादा नंबर लाके आयोग के कटऑफ को क्रॉस करना है, तो ये सीरीज आपके लिए है। बाकी आपको सोचना होगा। कैसा लगा वीडियो हमें जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए।